नमस्कार स्वागत है आप सभी का लाइब ख़पर में और मैं हूँ आपके साथ सुर्फी राजपूत शुरुवात करते हैं अब तक की बड़ी हेड्लाइन से चात्रों के भविश को लेकर हो रहा है खिलवार हाथों में कलम की बजाय थमा दी गई जाडू दिल्ली पुलिस ने हत्या के मामले में तीन आरोपियों को किया गिरफ्तार हाइवे पर तेज रफ्तार कार का दिखा कहर खड़े ट्रक से टकराई कार तीन लोगों की मौत एक घायल और अब खबरे विस्तार से चात्रों के भविश को लेकर एक ताजा मामला सामने आया है जहां सरकार पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया की बात करती है तो वहीं यूपी के संबल में यहां चात्रों के हाथ में कलम की बजाय जाडू थमा दी गई आपको बता दे कि सरकार स्कूल में पढ़ने वाले चात स्कूल में पढ़ने की वज़े जाडू लगाते दिखे ऐसे में शिक्षकों का बच्चों की तरफ कोई ध्यान नहीं था आखिर क्या होगा बच्चों के भविशी का? कौन होगा इसका जिम्मेदार? ऐसे में सवाल तो कई उड़ते हैं जो सरकार को कटगड़े में लाकर खड़ा करते हैं दिल्ली के थाना नदनगरे इलाके में विक्की और कटटा की दो दिन पहले हुई हत्या के मामले को पुलिस ने सुलजा लिया है पुलिस ने इस मामले में तीन आरोपियों को गिरफतार किया है यूपी के बागपद जिले में तेज रफतार कार का कहर रुकने का नाम नहीं ले रहा जिसके चलते आई दिन लोग दुरगटना का शिकार हो रहे है आपको बता दे कि ताजा मामला इस्टन पैरिवल एक्सप्रेस वेका है जहां देर रात तेज रफतार डस्टर कार हाईवे पर खराब खड़े ट्रक से टकरा गई जिसमें सवार तीन लोगों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई जबकि एक यूवक गंभी रुप से घायल हो गया जिसके बाद मौके पर पहुँची पुलिस ने घायल यूवक को उपचार के लिए जिला अस्पताल भेज दिया है और शवो को पोस्ट माटम के लिए भेज दिया जनपत कासगंज के नगर पंचायत अधक्ष सहावर जाहिदा सुल्तान और सभासदों के बीच विकास कारियों के विवात को लेकर आज कस्बे के 13 सभासदों ने अर्ध नगन होकर धरना प्रदर्शन किया है नगर पंचायत सहावर के कारियों पर चियर्मेन के खिलाफ मानकों को अंदेखा किये कारियों के जाच कराने के लिए SGM सहावर को ग्यापन भी दिया फिलाल अभी के लिए नियूस बुलिटिन में इतना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे लाइव खबर